आप सभी को मेरा नवशकार दोस्तों, Bank of India का Admit Card आउट हो चुका है, जो PGDBF PO का पेपर है तो काफी थारे लोगों ने हमसे पूछा था कि इसका exam टोटल कितनी shift में है, टोटल केंडिडेट कितने है, इसका तो मैं अल्रेडी पहले वीडियो बना चुका हूँ, तो टोटल shift के लिए हमने कल एक community post कराई थी, तो उस पे जितने comment अभी तक बच्चों के आए, तो उसके अंदर बच्चों ने लिखा है कि 19 मार्च को एक तो सुबह साड़े साथ बजे और एक साड़े बारा बजे, यानि 12.30 पे दिन में और 7.30 पे सुबह, ये दो shift का timing अभी तक निकल के सामने आया है, अगर इसके इलावा आपका और किसी shift में है, तो नीचे comment box में type करें ताकि पता पड़े कि total कितनी shift में exam हो रहा है, जहां तक मुझे लग रहा है तो इस दो shift में exam होगा, क्योंकि इसके अंदर एक तो total जो form filling होई है, वो कम होई है, वो ज़्यादा form filling नहीं होई है, जितनी IVP, PO अगरे में होई है, रहा सवाल इसमें exam level कैसा रहेगा, तो exam level में आपको समझा दू कि इसके अंदर पहले ही notification में उन लोगोंने लिख रखाए कि 40% जो है वो minimum जरूरी होगा लाना, तो उस हिसाब से अगर हम देखें तो इसका exam level जो है, वो RRB clerk और PO level के बीच का रहना चाहिए, ज्यादा अप नहीं जाएगा इसका exam level, तो इसलिए अपनी तयारी उस हिसाब से करें साथ ही competition level की बात करें, तो competition level देखो, इसके अंदर सीटे काम है, तो form filling भी काम है, IVPS PO के अंदर सीटे जादा होती, form filling भी जादा होती, हाला कि फिर भी comparatively, IVPS PO के comparison में थोड़ा कम होगा इसके अंदर competition, तो और कोई जानकारी, अगर आप चाहते हैं Bank of India PGDPF की, तो आप नीचे बता सकते हैं, तो हम कोशिश करेंगे, उसका reply देने की, साथ ही olive board जो है, वो Mission Bank Exam 2023 का एक webinar करा रहा है, mega webinar 4.0 करके, 18 March को ये है, तो इसका link में नीचे description box में दे रहा हूँ, तो आप वहाँ जाके रजिस्टर कर सकते हैं, तो दोस्तों कैसा लगा आपको हमारा वीडियो, अगर इस तरह के और वीडियो चाहते हैं, तो नीचे comment box में टाइप करें, और हमारी चैनल को like, share, subscribe करें, आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद,